नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग उत्तरप्रदेश लोकसेवा आयोग द्वारा आयोजित GIC प्रवक्ता परीक्षा में भूगोल विषय के पूछे गए पिछले वर्षों के प्रश्नों को देखेंगे, जो कि ये आपका पार्ट वन है। इसमें हम लोग कुल 30 प्रश्नों को जो है डिस्कस करेंगे, जो कि आपके previous year GIC प्रवक्ता परीक्षा में सभी प्रश्न पूछे गए हैं। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और पीडीएफ इसका हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो पहला प्रश्न है आपका, सूर्य के निम्नांकित चार मंडलों में से किससे सौर पवन निकलती है? तो आपको बताना है आंसर इसका कौन सा सही होगा। तो यहाँ सी विकल्प सही हो जाएगा, कोरोना। सूर्य से बाहर निकलने वाले आवेशित कणों की बौछार को जो है सौर पवन के नाम से जाना जाता है और इन आवेशित कणों में मुख्यतः इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन होते हैं, जो कि सौर पवन कोरोना से निकलती है। इसके लिए कोरोना का तीव्र तापमान जो है एक महत्वपूर्ण कारण है। कोरोना जो है सूर्य के बाहरी, यानी कि सूर्य है, सूर्य का बाहरी परत जो है वह आपका कोरोना कहलाता है। तो यहाँ सी विकल्प जो है सही हो जाएगा। और नेक्स्ट question है अब आपका, निम्नलिखित में से किसने 1543 में पृथ्वी केंद्रस्थ ब्रह्मांड के स्थान पर सूर्य केंद्रस्थ ब्रह्मांड की संकल्पना प्रस्तुत की? तो इसका सही विकल्प हो जाएगा ऑप्शन ए, एन कॉपरनिकस ने। एन कॉपरनिकस ने जो है 1543 ईस्वी में पृथ्वी केंद्रस्थ ब्रह्मांड के स्थान पर सूर्य केंद्रस्थ ब्रह्मांड की संकल्पना प्रस्तुत की और कॉपरनिकस ने बताया था कि सूर्य जो है ब्रह्मांड के केंद्र में है तथा पृथ्वी उसकी परिक्रमा करती है। तो आपका ए विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। और अगला जो question है वो आपका, सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कूट के माध्यम से बताना है यहाँ कौन सा विकल्प सही हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं। एक तरफ आपका दिया गया है महाकल्प, दूसरी तरफ युग दिया गया है। तो सबसे पहला है आपका पैलियोजोइक, इसका जो मिलान हो जाएगा वह होगा सिलूरियन से, तो ए का हो जाएगा यहाँ चौथा। बी है मैसोजोइक, मैसोजोइक युग किस युग का है? तो यह जुरासिक युग का, तो बी का हो जाएगा पहला। और सी है प्री कैम्ब्रियन युग, यानी प्री कैम्ब्रियन महाकल्प यह किस युग का है? तो यह आपका आर्कियन युग का है, आर्कियन युग यानी कि दूसरा हो जाएगा यहाँ सी का दूसरा। और डी है केनोजोइक, तो यह हो जाएगा आपका नियोसिन युग, यानी कि डी का तीसरा। चार एक दो तीन जिस ऑप्शन में होगा वैसे ही हो जाएगा यहाँ। तो चार एक तीन, चार एक दो तीन आप देख सकते हैं, विकल्प बी जो है यहाँ सही है। अगला question आप देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग महान हिम युग के लिए जाना जाता है?
तो यह है आपका प्लीस्टोसीन युग, बी विकल्प से हो जाएगा। प्लीस्टोसीन युग की सबसे बड़ी विशेषता है भूपटल पर हिम का विस्तृत आवरण का होना, और इसी कारण जो है इस युग को महान हिम युग के नाम से भी जाना जाता है। तो बी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन आपका 21 मार्च और 23 सितंबर को उच्चतम सूर्यताप प्राप्त होता है कहाँ पर? तो यह आपका भूमध्य रेखा पर प्राप्त होता है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। 21 मार्च को बसंत विषुव के समय और 23 सितंबर को शरद विषुव के समय भूमध्य रेखा पर सूर्य जो सूर्य जो है वह लंबवत चमकता है, इसलिए इन दोनों समय जो है भूमध्य रेखा पर सर्वाधिक सूर्यताप यानी कि सूर्य सूर्यताप वह आपका प्राप्त होता है। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा, 21 मार्च और 23 सितंबर। 21 मार्च को याद रखिएगा जो है यह बसंत विषुव होता है और 23 सितंबर को जो है शरद विषुव। और अगला जो क्वेश्चन है वो आपका, निम्नलिखित में से कौन वर्ष का सबसे ज़्यादा सूर्यताप मार्च 21 एवं सितंबर 23 को प्राप्त करता है? तो अभी बताया गया भूमध्य रेखा सही होगा, यहाँ बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला जो क्वेश्चन है वो आपका, विसर्ट गुटेनबर्ग असंबद्धता पृथक करता है किसको? तो यह पृथक करता है बाह्य क्रोड को आंतरिक मेटल से, सी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। और अगला जो क्वेश्चन है, तारों की निस्त्रित गैस एवं धूल के राशि के पिंड को कहते हैं, तो वह आपका जो है नेबुला कहलाता है, बी विकल्प सही हो जाएगा। तारों का, तारों की निस्त्रित गैस एवं धूल के राशि के पिंड को नेबुला कहा जाता है। निहारिका इसे कहते हैं, निहारिका या नेबुला दोनों जो है एक ही है। यह तारों के बीच अंतरिक्ष में स्थित ऐसे अंतर तारकीय बादल को कहते हैं जिसमें धूल, हाइड्रोजन गैस, हीलियम गैस और अन्य जो है आयनीकृत प्लाज्मा गैसें मौजूद होता है। तो यहाँ बी विकल्प सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो आपका, अंतरतारकीय धूल परिकल्पना को प्रतिपादित किया था किसने? तो यहाँ सही हो जाएगा आपका ए विकल्प, ओटो स्मिथ ने। रूसी वैज्ञानिक थे ओटो स्मिथ ने जो है वर्ष 1943 में 1943 में सौरमंडल की उत्पत्ति की एक नवीन परिकल्पना का प्रतिपादन किया था इन्होंने। यह परिकल्पना ही जो है धूल धूल परिकल्पना कहलाई और इस परिकल्पना में जो है सौरमंडल की कई समस्याओं का वैज्ञानिक हल भी जो है प्रस्तुत किया गया है। तो ये ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। और अगला जो क्वेश्चन है आपका, फिलामेंट शब्द का प्रयोग किया गया है, तो यह ज्वारी परिकल्पना में किया गया है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ। फिलामेंट शब्द का प्रयोग जेम्स जीन्स, नाम याद रखिएगा इनका, जेम्स जीन्स के ज्वारीय परिकल्पना में किया गया है। और इस परिकल्पना में जेम्स जीन्स द्वारा बताया गया कि जब तारा सूर्य के निकटतम दूरी पर आया तो उसकी आकर्षण शक्ति सूर्य से अधिक हो गई, जिस कारण हजारों किलोमीटर लंबा सिगार के आकार का ज्वार सूर्य के बाह्य भाग में उठा और सिगार के आकार वाले इस भाग को फिलामेंट की संज्ञा दिया गया था।
अगला जो क्वेश्चन है वो आपका, किस ग्रह का कोई उपग्रह नहीं है? तो आप सबको पता होगा यहाँ बुध और शुक्र दो ऐसे ग्रह हैं जिनके कोई उपग्रह नहीं है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, शुक्र ऑप्शन में दिया गया है। तो याद रखिएगा बुध और शुक्र दो ग्रह ऐसे हैं जिनके कोई उपग्रह नहीं है। पृथ्वी का एकमात्र ग्रह है चंद्रमा, पृथ्वी का एकमात्र ग्रह उपग्रह है चंद्रमा। शनि के कुल जो है बयासी उपग्रह हैं सर्वाधिक। यदि पूछा जाए सर्वाधिक उपग्रह किसके हैं तो शनि के हैं, बृहस्पति के हैं उन्यासी उपग्रह और अरुण के जो है याद रखिएगा सत्ताईस उपग्रह हैं। मंगल के दो उपग्रह हैं जिनका नाम भी पूछा जाता है, फोबोस और डीमोस, दो उपग्रह जो है मंगल के हैं। तो ये हो गया आपका यहाँ सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और अगला जो प्रश्न है वो आपका, निम्नलिखित में से कौन सी सौर तरंगे सुदूर संवेदन उपग्रहों द्वारा प्रयुक्त की जाती हैं? तो यहाँ से हो जाएगा आपका ये विकल्प तापीय और रक्त तरंगे। चूँकि जो है गामा किरणों यानी कि यक्स किरणों एवं अधिकांश पराबैंगनी किरणों की ऊर्जा वह वायुमंडल द्वारा अवशोषित कर ली जाती है, वहीं पृथ्वी से परावर्तित सूर्य के प्रकाश जिसमें कि तापीय और रक्त तरंगे यानी कि थर्मल इंफ्रारेड रेज प्रमुख हैं और इनका प्रयोग जो है सुदूर संवेदन उपग्रहों द्वारा किया जाता है। तो यहाँ ए विकल्प सही हो जाएगा, तापीय और रक्त तरंगे। अगला जो क्वेश्चन है, मकर रेखा निम्नलिखित देशों के किस समूह से गुजरती हैं? नीचे दिए हुए कूट से सही उत्तर चुनिए। पहला दिया गया है आपका ऑस्ट्रेलिया, दूसरा है नामीबिया, तीसरा है ब्राजील और चौथा है चिली। तो आपको बताना है कोड के माध्यम से कौन सा विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। तो यहाँ आपका जो है डी ऑप्शन सही हो जाएगा, एक दो तीन चार, यानी कि ऑस्ट्रेलिया, नामीबिया, ब्राजील और चिली। दक्षिणी गोलार्ध में जो है साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा को हम मकर रेखा कहते हैं। और मकर रेखा ये आपका Brazil, Paraguay, Argentina, Chile, French Polynesia, Botswana हो गया आपका, ऑस्ट्रेलिया, मेडागास्कर, मोजाम्बिक, दक्षिण अफ्रीका, टोंगा एवं नामीबिया से होकर के गुजरती है। तो आपसे यही पूछा गया है जो है मकर रेखा निम्नलिखित में से किस देश समूह से होकर के गुजरती है। तो यहाँ चारों ही जो है आपका सही है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, नामिक मापक पर मापित अधिवासों के स्वरूप को प्रदर्शित किया जा सकता है। तो यहाँ जो सही हो जाएगा आपका डी विकल्प सही हो जाएगा, डेसीमेट्रिक मानचित्र के द्वारा। नामिक मापक पर जो है मापित अधिवासों के स्वरूप को प्रदर्शित करने हेतु डेसीमेट्रिक मानचित्र का प्रयोग किया जाता है और डेसीमेट्रिक मानचित्र द्वारा जनसंख्या को भी दर्शाया जाता है। तो याद रखिएगा डी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, एक बृहद मापक मानचित्र जिसमें भौतिक एवं सांस्कृतिक दोनों विशेषताएं सम्मिलित होती हैं कहा जाता है।
तो वह कहलाता है स्थलाकृतिक मानचित्र। डी विकल्प सही हो जाएगा। स्थलाकृतिक मानचित्र जो है एक बृहद मापक मानचित्र है जिसमें भौतिक एवं सांस्कृतिक दोनों विशेषताएं सम्मिलित होती हैं और स्थलाकृतिक मानचित्र को सामान्य उपयोग वाले मानचित्रों के नाम से भी जाना जाता है। इन मानचित्रों में महत्वपूर्ण प्राकृतिक एवं सांस्कृतिक लक्षण जैसे कि उच्चावच हो गया, वनस्पति, जलाशय, कृषिगत भूमि, बस्ती एवं परिवहन तंत्र आदि को भी प्रदर्शित किया जाता है। तो डी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। अगला जो question है आपका, मल्टी स्पेक्ट्रल स्कैनर सिस्टम जिसे सुदूर संवेदन द्वारा हवाई छायाचित्र प्राप्त करने हेतु प्रयुक्त किया जाता है, संबंधित है किससे? तो वह आपका लैंडसेट इमेजरी से संबंधित है। ये विकल्प सही हो जाएगा। मल्टी स्पेक्ट्रल स्कैनर सिस्टम जिसे हम सुदूर संवेदन द्वारा हवाई छायाचित्र प्राप्त करने हेतु प्रयुक्त कर किया जाता है, यह जो है लैंडसेट इमेजरी से संबंधित है। अगला जो question है वो आपका, निम्नांकित में से कौन एक यूनानी नियतवादी पर्यावरणविद थे? तो यहाँ जो सही हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, हिपोक्रेटस। सबसे पहले यूनानी व रोमन विद्वानों ने विभिन्न लोगों के आचरण, स्वभाव व चरित्र, उनकी संस्कृति और भौतिक स्वरूप को प्राकृतिक परिस्थितियों से प्रभावित बताया। इनमें हिपोक्रेटस, अरस्तु एवं जीनोकोन जो है प्रमुख हैं और हिपोक्रेटस एक यूनानी नियतिवादी पर्यावरणविद थे ये। तो सी ऑप्शन यहाँ सही हो जाएगा। अगला जो question है, निम्नांकित में से कौन भूगोल में संभववाद का प्रस्तोता है? तो यह थे विडाल डीला ब्लास, यानी कि सी ऑप्शन सही हो जाएगा। विडाल डीला ब्लास ये भूगोल में जो है संभववाद के जो है प्रस्तोता थे, यानी कि प्रवर्तक थे। अगला जो question है अब आपका, निम्नलिखित अरब विद्वानों में से किसे सर्वाधिक भ्रमणकारी खोजकर्ता के रूप में जाना जाता है? वह थे इब्न बतूता। ये विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। इब्न बतूता यह सर्वाधिक भ्रमणकारी खोजकर्ता के रूप में जाने जाते हैं। और अगला जो question है, निम्नांकित में से किसने द्वीप जैव भूगोल का प्रतिपादन किया है? तो यह थे रॉबर्ट मैक आर्थर एवं एडवर्ड विल्सन, यानी कि डी विकल्प सही हो जाएगा आपका। द्वीप जैव भूगोल का प्रतिपादन 1960, 1960 के दशक में जो है पारिस्थितिक विज्ञानी रॉबर्ट एच मैकआर्थर एवं एडवर्ड ओ विल्सन द्वारा किया गया था। अगला जो question है, निम्नांकित में से किसने ज्ञान को तीन वैज्ञानिक प्रकारों व्यवस्थित विज्ञान, ऐतिहासिक विज्ञान तथा भूविज्ञान में विभाजित किया है? तो वह थे हम्बोल्ट। बी विकल्प सही हो जाएगा। हम्बोल्ट ने ज्ञान को तीन समूह भी, तीन समूह में विभाजित किया है। कौन सा? तो पहला व्यवस्थित विज्ञान, दूसरा जो है ऐतिहासिक और तीसरा जो है भूविज्ञान। तो यहाँ जो है बी विकल्प सही हो जाएगा। और अगला question है, निम्नलिखित जर्मन भूगोलवेत्ताओं में से किसने सामुद्रिक विज्ञान के क्षेत्र में पर्याप्त योगदान किया है?
वो वह थे गेहार्ड स्कॉट। डी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। सामुद्रिक विज्ञान के क्षेत्र में भी जर्मन भूगोलवेत्ताओं का योगदान जो है महत्वपूर्ण रहा है। इसमें इनमें हेगार्ड स्कॉट ने जो है समुद्र की गतियाँ, तापक्रम, खारापन, जल का रंग, महासागरीय निक्षेप, तल में आकृति और महासागर जलवायु, महासागरीय बेसिन की अंतः संरचना, महासागरीय जीवों, व्यापारिक मार्ग और उनके ऊपर से गुजरने वाले वायुयान मार्गों का भी अध्ययन किया है इन्होंने। अगला जो प्रश्न है, अब निम्नलिखित भूगोलवेत्ताओं में से किसने समुद्र विज्ञान में उल्लेखनीय योगदान दिया है? तो अभी जो है बताया गया जी स्कॉट जो है यहाँ बी विकल्प सही हो जाएगा। ये जो है जर्मन भूगोलवेत्ता थे जी स्कॉट, इनका पूरा नाम है गेहार्ड स्कॉट। अगला जो प्रश्न है आपका, भूगोल मानव और पर्यावरण के संबंधों का अध्ययन है, इस संकल्पना को प्रस्तावित किया गया था किसके द्वारा? तो यहाँ जो सही हो जाएगा बी विकल्प सही हो जाएगा, फ्रेडरिक रेटजेल। भूगोल मानव और पर्यावरण के संबंधों का अध्ययन है, इस संकल्पना को फ्रेडरिक रेटजेल ने प्रस्तावित किया था। और इसी प्रकार की संकल्पना जो है एच एच बैरोज द्वारा भी जो है प्रतिपादित किया गया है। तो लेकिन यहाँ जो आपका बी विकल्प सही हो जाएगा फ्रेडरिक रेटजेल। और अगला जो प्रश्न है आपका, भूगोल द्वैतवाद से ग्रसित था, तो इसका सही विकल्प हो जाएगा ऑप्शन बी पुनर्जागरण काल में। यूनानी, रोमन और अरब भूगोलवेत्ताओं के लेखों में भी द्वैतवाद की धुंधली झलक मिलती है। यूरोप में जो है द्वैतवादी सोच पुनर्जागरण काल के पश्चात उग्र बन गई थी और आधुनिक संदर्भ में भूगोल में द्वैतवाद का जनक वारेनियस को माना जाता है। तो यदि प्रश्न पूछा जाए आपसे कि द्वैतवाद का जनक किसे माना जाता है, तो आप आंसर करेंगे वारेनियस को। किसको? वारेनियस को जो है द्वैतवाद का जनक के नाम के रूप में जो है जाना जाता है। और वारेनियस, वारेनियस ने ही जो है द्वैतवाद का विचार यह सत्रहवीं शताब्दी में दिया था। कौन सी शताब्दी में? तो सत्रहवीं शताब्दी में। अगला जो प्रश्न है अब आपका, भूगोल में प्रतिमान विस्थापन शब्दावली का प्रयोग किसने किया था? तो यह कार्ल रिटर के द्वारा किया गया था। बी विकल्प से हो जाएगा। भूगोल में जो है प्रतिमान विस्थापन शब्दावली याद रखिएगा का प्रयोग कार्ल रिटर के द्वारा किया गया था। अगला जो क्वेश्चन है अब, निम्नलिखित में से भूगोल की किस पीठ ने मनुष्य को जैवमंडल का घटक माना है? तो यह है शिकागो पीठ ने। ये विकल्प सही हो जाएगा। भूगोल की शिकागो पीठ ने जो है मनुष्य को जैवमंडल का घटक माना है। और अगला जो क्वेश्चन है अब आपका, समाज की वह स्थिति जिसमें जनसंख्या की जरूरतें एवं आवश्यकताएँ पूरी होती हैं कही जाती हैं, तो वह कहलाता है सामाजिक कल्याण। समाज की वह स्थिति जिसमें जनसंख्या की जरूरतें एवं आवश्यकताएँ पूरी होती हैं उसे सामाजिक कल्याण कहा जाता है। तो बी विकल्प आपका सही हो जाएगा।
और दोस्तों जो है आपको बता दें कि अनअकैडमी पर यूपी विधानसभा क्रैश कोर्स 6 जनवरी से स्टार्ट हो गया है। तो जो लोग इस बैच से जुड़ना चाहते हैं आप अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करके आप वहां से जुड़ सकते हैं। और इसमें आपको यूपीपीएससी और यूपी ट्रिपल एस सी के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा इस पूरे सिलेबस को जो है कवर कराया जाएगा। तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। और अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा आप लोग। उसके बाद वहाँ से जो है आप फ्री लाइव वीडियो क्लासेस भी जो है किसी भी कोर्स का जो है आप आसानी से देख सकते हैं। उसके लिए जो है आपको वीडियो को अनलॉक करने के लिए आप हमारा रेफरल कोड यूज कर सकते हैं, exam learner E X A M L E A R N E R. तो ये कोड आप जो है वीडियो को अनलॉक करने के लिए यूज जरूर कीजिएगा Examlearner, जिससे आप अनअकैडमी पर किसी भी कोर्स का जो है फ्री लाइव वीडियो क्लासेस जो है आप आसानी से देख सकते हैं। और अगला जो क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें कौन सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है। तो यहाँ सी विकल्प आपका सुमेलित नहीं, आइसोक्रोन्स दिया गया, आइसो आइसोस्टेसी, बाकी सभी जो है आपका सुमेलित है। चैलेंजर अभियान चार्ल्स वेवली थॉम्सन, बीगल अभियान चार्ल्स डार्विन और बोनियाफ जोन ये आपका प्लेट टेक्टोनिक्स से जो है संबंधित है। अगला जो प्रश्न है आपका, सामान्य भूगोल एवं विशिष्ट भूगोल में सर्वप्रथम अंतर स्पष्ट किया गया था किसके द्वारा? तो यह स्पष्ट किया गया था वी वारेनियस के द्वारा, बी विकल्प सही हो जाएगा। सामान्य भूगोल एवं विशिष्ट भूगोल में सर्वप्रथम अंतर बी बारेनियस के द्वारा स्पष्ट किया गया था। अगला जो क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप बोन प्रक्षेप द्वारा शुद्ध रूप से प्रदर्शित नहीं किया जा सकता है? तो वह हो जाएगा आपका एशिया महाद्वीप। चूंकि जो है बोन प्रक्षेप ये एक समान क्षेत्र प्रक्षेप है, इसलिए यह यूरोप, उत्तर अमेरिका एवं ऑस्ट्रेलिया जैसे महाद्वीपों को प्रदर्शित करने के लिए काफ़ी लोकप्रिय है। हालांकि एशिया को प्रदर्शित करने की दृष्टि से यह एक बहुत अच्छा जो है प्रक्षेप नहीं है। तो यहाँ से विकल्प सही हो जाएगा। तो ये जो है आपका उत्तर प्रदेश GIC प्रवक्ता परीक्षा में पूछे गए भूगोल विषय के जो है कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे। तो ये आपका पार्ट वन था। इसी तरह आपको जो है आगे भी वीडियो प्रोवाइड किए जाएंगे। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह जो है आपको अलग-अलग विषयों के भी जो है वीडियो प्रोवाइड किए जाएंगे और आपका जो है जीएस का पार्ट जो जिसमें चालीस प्रश्न आने हैं उसको भी जो है कराया जाएगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, शेयर जरूर करिएगा और वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।